मैंने एक बिंदू आवेश लिया है, प्लस Q, इस बिंदू आवेश से R दूरी पर मैंने कोई P बिंदू लिया, और ऐसे ही R दूरी बाईं और भी मैंने कोई दूसरा बिंदू लिया, मानलीजे A बिंदू लिया, अब मैं जैसे ही P बिंदू पर कोई परिक्षन आवेश रखता हूँ, तो इस प्लस Q के कारण उस पर प्रतिकर्शन लगेगा दाईं और विद्युक्षेतर की दिशा आएगी, और ऐसे ही अगर आप एक परिक्षन आवेश A बिंदू पर रखते हैं, तो प्लस Q के कारण ये साइन द्वरा दर्शा आते हो, एक प्लस दिशा हो गई तो एक माइनस दिशा हो गई, अब आप ये तो जानती हैं कि बिंदू आवेश के कारण जो विद्युक्षेतर यहाँ पर उत्पन होगा, उसको हम इस परिमार से दर्शा सकते हैं, E बराबर के Q बाई R स्क्वेर, E अगर आप इसका ग्राफ बनाते हैं, विद्युक्षेतर सदिश और R के बीच में, तो आप पाएंगे कि दाई और की दिशा को मैंने धनात्मत माना है, तो दाई और जब भी विद्युक्षेतर होगा, ग्राफ उपर की और बनेगा, बाई और की दिशा को मैंने पा रहे हैं, दूसरी बात, ये क्योंकि दाई और की विद्युक्षेतरती इसलिए मैंने ग्राफ उपर बनाया है, लेफ्ट वाले बिंदू पर भी आप जितना दूर जाएंगे, विद्युक्षेतर का मान कम होता जाएगा, लेकिन दिशा विपरीत है, इसलिए ग्राफ न नीचे बन गया है, और कोई अंतर इसमें नहीं है, तो ध्यान से आप समझते हुए इसको चलना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये बन गया अपना ग्राफ, अब यहाँ ध्यान क्या रखना होगा, कि जब हमने धनावेश लिया है, प्लस क्यों आवेश लिया है, तो ग्र आफ कौन कौन से चतुरभुज में बना, कौन कौन सी क्वाडरेंट में बना, फस्ट क्वाडरेंट में बना और से थर्ड के अंदर बना, देको चार क्वाडरेंट होती है, चार क्वाडरेंट कौन कौन सी होती है, सबसे ये हो गई 1, ये 2, ये 3, और ये 4, चतुरभुज एक और थेखेंगे कि दो नंबर और 4 नंबर वालिकॉर्ण कोडों खाली है। परिणाम को साइड में लिखेंगा कि जब भी positive आवेशा जाता है तो कौन-कौन सी कोडोरेंट में ग्राफ बनता है एक और तीन नंबर क्वाडरिंट में ग्राफ बनता है अब मैं इसको यहां से हटा दूंगा और पॉजिटिव आवेश की जगे पर नेगिटिव आवेश लूंगा रिनावेश लूंगा तो देखते हैं आंसर पे क्या फरकाता है तो एक तो मैंने प्लस क्यों हटा द लेता हूं और अब मैं नेगिटिव आवेश यहां रखता हूं इस नेगिटिव आवेश के कारण जो परिक्षण आवेश है वो अब आकर्चित होंगे इस प्लस क्यू नॉट पर आकर्चन लगेगा बाई हो और इस प्लस क्यू नॉट पर भी आकर्चन लगेगा लेकिन द जो left वाला point है a point उस पर electric field की direction right में आ रही है right direction को हमने कैसा माना था positive माना था तो graph बन जाएगा उपर यानि अगर one two three four quadrants वापस से देखते हो तो खुल मिला के इस बार second और fourth quadrant में graph बन रहा है first और third खाली है यानि फिर से जो हमारे पास परिनाम आया है वो है कि negative आवेश अगर दिया होगा तो graph दूसरे और चौथे चतुर भुजना बनेगा second और fourth quadrant में बनेगा तो यहां हमने एक एक परिक्षन आवेश रख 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 के देखा दोनों और उससे क्षेतर की दिशा पता करके दाई और क्षेतर है तो graph उपर बनाया बाई और क्षेतर है तो graph नीचे बनाया लेकिन कई बार दो आवेश दिया होगे कई बार तीन कई बार चार तो इतनी ज दूगा इसे आप ध्यान से लिख लीजे क्योंकि मैं इसे हटा करके यहां पर अप ग्राफ आपको दिखाने वाला हूं जो अमारे काम में आएंगे तो इससे आपने लिख लिया है इसलिए मैं यहां से हटा देता हूँ और अब मैं एक एक करके क्या करूँगा एक बार तो यही डाइग्राम आपको फेर बना के दिखाँगा और एक बार मैं यहां पर एक की जगे अगर दो आवेश हों दो की जगे तीन और इस तरह से दो प्लस दो माइनस इसके कॉम्बिनेशन बना बना के दिखाता हूँ कि उस केस में फिर क्या होगा यह देखिए यहां ग्राफ बने हुए हैं पॉजिटिव का हम देखी चुके थे पॉजिटिव चार्ज के ग्राफ कॉन-कॉन सी क्वाडरिन में बनते हैं 1 और 3 क्या वो ही अंसर है जो हमारा है था बिलकुल यहां डिरेक्ट बना के दिया है हमने इसके पीछे की साइंस भी समझ लिए ऐसे ही अगर आप नेगेटिव के लिए तो नेगेटिव के लिए कॉन-कॉन सी क्वाडरिन में ग्राफ बन रहा है सैकेंड और फूर्थ क्वाडरिन के अंदर बन रहा है तो वो रिजल्ट भी हमारा मैच हो गया है अब मैं आप से कहा था था ना कि एक की जाएके दो आवेश होंगे तो वो डाइग्राम्स यहां दी है तो ऐसे सवालों में आप क्या करेंगे आप ग्राफ के टुकडे कर देंगे यानि आप प्रत्येक बिंदू आवेश को चार-चार चतुरभुच देदोगे चार-चार कॉडरिन्स देदोगे कैसे देना है देखो यहां देखिए इस प्लस के यह 4 कॉडरिन्स हो गए 1,2,3,4 और इस प्लस के यह 4 कॉडरिन्स हो गए 1,2,3,4 यानि एक प्रकार से हम ऐसा बोल सकते हैं कि हमने इस ग्राफ को बीच में से काट दिया इस बिंदू आवेश के लिए चारों का एक अलग कॉडरिन्स बन गया उस बिंदू आवेश के लिए भी चार अलग से कॉडरिन्स बन गए अब आपको कुछ नहीं करना है आप मैच करते जाईएगा पहला चार्ज कैसा दिया है पॉजिटिव कौन कौन सी कॉडरिन्स में ग्राफ बना हुआ है क्या मैच हो रही है बात जो हमने लिखी थी उससे पॉजिटिव के लिए ग्राफ बनता है फ़स्ट और थर्ड क्वाडरिन्स में इसके आगे वाला चार्ज भी कैसा है पॉजिटिव तो इसका graph भी क्या first और third में आ रहा है हाँ, यानि हमने जो बातें सीखी है single charge के लिए वो double charge पर भी लागू हो जाएंगी अगर आप graph को break करके दोनों तरफ से इसको बना दोगे तो एक shape आपके पास में approximate आ जाएगा तो इसको मैं फिलाल यहां से हटा देता हूँ तो आपको exact दिख जाएगा कि final graph कैसा है है ना, कुछ नहीं करना जो भी graph आपको दिया है उसके दो parts कर दीजिए दोनों parts में चार-चार quadrants हैं, 1, 2, 3 and 4 1, 2, 3 and 4 अब देखिए negative charge था second और fourth quadrant में graph बन रहा है यानि हमारी वाली बात एकदम match हो गई, इसके साथ वाला भी negative charge है, second और fourth में बन रहा है, मतलब यह graph भी एकदम सही है, verify हो गया, यानि exam में अगर option में से choose करने को बोला जाए तो इस प्रकार से हम check कर सकते हैं, graph सही है या गलत है, यहाँ भी दो पार्स में इसको break कर दिया, positive charge क्या first और third quadrant में है, बिलकुल है negative charge क्या second and fourth quadrant में है, बिलकुल है यानि सारी बात एकदम सही चल रही है same इसमें देख सकते हो आप, यह negative है first और third quadrant, sorry, second and fourth quadrant और positive के लिए first and third quadrant बस आपको ध्यान ही रखना पड़ेगा कि positive charge के लिए first and third negative charge के लिए second and fourth अगर दाई और के दिशा positive लिए जो कि हमेशा लिए ही जाती है तो हम इस तरह से इसको कर सकते हैं तो यह graph की बात हो गई है न, कभी आपको पूशा जाए तो इस तरह से आप अपने options चेक कर सकते हो अब आगे बढ़ते हैं मैं एक question करके दिखाता हूँ इस card, जैसे यहाँ पर दो थे अब दो की जगे में चार graph यहाँ पर लेता हूँ चार आवेश लेता हूँ चार आवेश हैं A, B, C और D और यह answer दिया हुआ है इस प्रशन का ठीक है, पहले से मैंने answer लिखके रखा है अब आप देखना क्या हमारे वाले तरीके से यह answer match हो रहा है, तब तो हमारा method एकडम सही है, वरना यह method हमारा कलत है, तो क्या करना होता है सर ने कहा था कि हर एक आविश को 4-4 quadrants दे दे दे, इसको 4 quadrants दे दी, ऐसे ही B बिंदू वाले आविश को भी अपनी खुद की 4 quadrants दे दी C को भी 4 quadrants दे दीजिए 1, 2, 3, 4 और ऐसे ही D को भी आप 4 quadrants अपनी खुद की assign कर दीजिए 1, 2, 3 and 4, अब आपको सिर्फ ये चेक करना है कि अगर 1st और 3rd quadrants में ग्राफ बन रहा है तब तो ग्राफ positive charge का है और अगर 2nd या 4th quadrants में बन रहा है तो negative Q charge का वो graph होगा तो करते जाते हैं सबसे पहले Q1 की या QA की बात करते हैं QA के अंदर कौन-कौन सी quadrants में ग्राफ है दो और 4 नंबर quadrant तो खाली पड़ी है graph कहां बना है एक में और 3 में एक और 3 में है यानि कि ये धनावेश है positive है ऐसे ही B की बात कर लीजिए B का graph B 1st और 3rd quadrants में बना हुआ है 2 और 4 में खाली है यानि B में 1st और 3rd हो गया तो ये भी कैसा हो गया positive देख लो answer में तो match होता जा रहा है अपका ये और भी बिल्कुल सही आए है C में graph कहां पर है 2 और 4 नंबर quadrant में graph बना हुआ है 2 और 4 होता है तो क्या होता है negative charge होता है इसका मतलब C वाला आवेश रिनात्मक है negative है D में देख लीजे क्या हो रहा है D वाला जो आवेश है उसमें 1 और 3rd quadrant के अंदर graph बना हुआ है यानि कि फिर से ये कैसा हो गया positive और आप ध्यान से देखेंगे 4 और आंसर हमारे given answer के साथ में match हो गये हैं यानि हमारा तरीका 100 प्रतेशात एक दम सही है आपको graph के टुकड़े करने है अभी थोड़ा सा साफ करके मैं original graph दिखा देता हूँ आपको कैसा दिया हुआ था इस तरह से graph था original फिर अमने क्या करा हर आवेश के हिसाब से graph को बांट दिया ठीक है quadrants में हर आवेश को 4 quadrant मिल जा इस तरह से graph को तोड़ना है और फिर 1st, 2nd, 3rd, 4th वो देखते हुए आपको आगे बढ़ना है याणि इस तरह से तोड़ देंगे और quadrant देखते जाएंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं ये graph बनाने हमने सीख लिए हैं अब आगे वैद्यूद छेत्र रेखा है अत्वा वैद्यूद बल रेखा है ELF साइड में लिखा है इसको हम EFL भी लिख सकते है ELF का मतलब है electric lines of force यानि वैद्यूद बल रेखाओं का अंग्रेजी अनुवाद हो गया और वैद्यूद छेत्र रेखा है यानि electric field lines भी इसको बोला जा सकते है तो यहां लिखा सब जगे ELF आएगा मैं EFL बोलूँगा electric field lines तो यह होती क्या है सबसे पहले यह 3IM यानि 3D सतत यानि continuous कालपनिक वक्र है कालपनिक मतलब वास्तविक्ता में इनका कोई existence नहीं है जिनके किसी बिंदू पर स्पर्ष जया यानि कि tangent बनाने पर अगर आप कहीं tangent बना दें तो उस बिंदू पर वैद्युद क्षेत्र तीवरता की दिशा को वो दर्शाती है यानि कहीं आपने इस प्रकार से एक वैद्युद बल रेखा बना दी या विद्युद चेत्र रेखा बना दी तो उसमें आप कहीं भी tangent बनाएंगे इस पर्ष जया बनाएंगे तो वो tangent उस जगह पर उस बिंदू पर विद्युद चेत्र की आपको दिशा बता देगी मान लिजे किसी और बिंदू पर आप tangent बनाएं तो यहां भी आप देख सकते हैं कि उस पर्टिकलर बिंदू की आपके पास में विद्युद चेत्र की दिशा आ जाएगी तो यह एक basic परिभाशा हो गई और एक example हो गया इसे note करिए फिर आगे एक एक करके इसके सारे गुणों को समझते हैं ऐसे प्रशन आए हैं जहां एक चित्र बनाके आपसे पूछा जा सकता है विद्युद चेत्र रेखाओं के गुणों के बारे में या फिर कोई सही या गलत डाइगराम दे के पूछ सकते हैं कौन से डाइगराम सही है या कौन से डाइगराम गलत है तो पहला गुण देखिए क्या है कोई दो विद्युद चेत्र रेखाओं कभी एक दूसरे को नहीं काटती है ये रेखाओं कभी एक दूसरे को काट नहीं सकती है क्यों नहीं काट सकती है एक डाइगराम बनाया है समझा देते हैं मांगी जी ये एक विद्युद छेतर रेखा है, ऐसी एक और रेखा यहां से आपने बना दी, अब आप देखेंगे एक ऐसा बिंदू बीच में आ रहा है, जहां से दो विद्युद बल रेखाएं गुजर रही है, यानि इस वाली रेखा के हिसाब से स्पर्षजिया या टें दिशाएं हैं, जो की असंभव है, एक बिंदू पर नेट विद्युद छेतर रेखा हैं, तो यहां पर लिखा हूँ अभी है, जो इसका कारण है, कारण पढ़िये, क्या लिखा है, या दीवे ऐसा करती, कैसा, अगर वो एक दूसरे को काटती हैं, तो प्रतिछेदन एक दूसरे को काटेंगी नहीं, ठेक, यह गुण हो गया, इसे आप लिख लीजे, दूसरे गुण की और बढ़ते हैं, दूसरा बिंदू कहता है, कि वैद्यूत बल रेखाएं धनावेश से निकलती हुई, और रिनावेश पर समाप्त होती हुई, प्रतित होती हैं, यानि पॉजटिव आवेश से निकलती हैं, और नेगटिव आवेश पर जाकर के समाप्त हो जाती हैं, जैसा इस चितर में आप देख पा रहे हैं, प्लस क्यू से बाहर की और रेखाएं जा रही हैं, माइनस क्यू में आपके समाप्त हो रही हैं, ठीक है, तो यह बहुत आसान सा गुण था इसे केवल आपको लिखना है प्रिणावेश ठीक से लिख लीजिएगा फिर इसके बार अगले गुण की और बढ़ते हैं वैद्युद बल रेखाओं की जो संख्या होती है वह आवेश के मापांग के समानुपाती होती है कहने का तातपर यह है कि अगर किसी बिंदू से किसी बिंदू आवेश से 10 रेखाएं गुजर रही हैं और दूसरे आवेश से केवल 4 रेखाएं या उससे कम रेखाएं हैं तो जिस आवेश में से अधिक रेखाएं निकल रही है या समाप्त हो रही है उसका परिमार कम रेखा ये एक डाइग्राम है प्रश्ण में डाइग्राम दिया है और चार आप्शन्स दिये हैं इनमें से सही आप्शन्स काम को चुनाओ करना है तो एक option में तो आप देख पा रहे हैं कि ये बताना है कि परिमान किसका जादा है और एक option में बताना है कि कौन सा positive है कौन सा negative है तो परिमान वाली बाद तो अभी अभी हमने सीखी है विद्यूत बल रेखाओं की संख्या जितनी जादा होगी आवेश का मापांग भी उतना ही जादा होगा अगर हम बाई और वाले आवेश को देखें तो एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो नो विद्यूत बल रेखाओं आ रही है और दूसरे वाले में आप देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ साथ विद्यूत बल रेखाओं आ रही है तो अब बता सबते हो कि जिसमें विद्यूत बल रेखाओं की संख्या अधिक है वह आवेश का परिमान अधिक होगा यानि कि Q1 का परिमान Q2 से अधिक होगा यानि कौन सा उप्षन हो गया ये पहला उप्षन सही हो गया अब इसके अलावा जो पॉजिटिव नेगेटिव वाली बात है वो भी हमने पीछे सीखी थी कि विद्यूत बल रेखाओं धनावेश में से बाहर की ओर जाती हुई प्रतीत होती है और रेणावेश पे समाप्त होती हुई प्रतीत होती है यानि Q1 में से रेखाओं बाहर निकली है तो वो पॉजिटिव हो गया और Q2 पे आके समाप्त हुई है तो वो नेगेटिव आवेश हो गया है ठीक है जी? इसको भी आप आराम से लिख दीजे ये इस प्रश्न का उत्तर हो गया A option भी सही है और C option भी सही है ठीक है? दो option इसमें सही हो गये आगे बढ़ते हैं चौथा गुण चौथा गुण में क्या बात हो रही है? वैद्युद बल रेखाओं का जो रेखा धनत्व है या उनकी जो निकटता है वै किसको प्रदर्शित करती है? उस चेत्र की तीवरता को प्रदर्शित करती है जैसे इस चित्र में आप देख पाए A बिंदु के आसपास रेखाओं का घनत्व या उनकी निकटता मतलब बहुत कम दूरी पहने जहां जो घनत्व है वो कम है यानि रेखाओं के बीच की दूरी बहुत ज़ादा है तो आप कह सकते हो जहां घनत्व ज़ादा है जहां रेखाएं पास पास हैं वहाँ तो विद्युक्छेत्र तीवरता बहुत अधिक है उसकी और जहाँ पे इन रेखाओं के मध्य दूरी जादा है या रेखाओं दूर दूर है या घरत्व कम है वहाँ आप कह सकते हो कि छेत्र कमजोर है विद्व छेत्र की तीवरता कम है तो ऐसा ही यहाँ एक चित्र बना के दिया है इसको एक प्रश्णी की तरह अगर आप देखें तो आप बता सकते हैं जितना रेखा घरत्व अ बिंदू पर है उतना ही C बिंदू पर है यानि A और C बिंदू के विद्व छेत्र तो आपस में बराबर होगे लेकिन B बिंदू के आसपास जो रेखाएं हैं बहुत दूर दूर है वहार एक हाओं का घरत्व कम है खेत्र कमजोर होगा वीक फिल्ड होगी यानि जो B बिंदू है B बिंदू का खेत्र इन दोनों से क्या हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है तो इस प्रकार से कोई प्रशना आपको दिया जा सकता है ऐसे चार ओप्शन बना के आपको दिये जा सकते है तो ये चौथा नंबर का गुण भी हमने देख लिया अब आगे अगले गुण की और बढ़ते हैं पांचवा गुणिया देखिए एक समान वैद्युत्षेत्र समानतर एवं सम्दूरस्त रेखाओं से दर्चाया जाता है किसी प्रशन में अगर बोला हो कि एक समान वैद्युत्षेत्र है यानि उसका परिमान भी नियत है और दिशा भी समान है ना दिशा में परिवर्तन हो रहा है ना परिमार में परिवर्तन हो रहा है ऐसे एक शित्र को कैसे दर्शाया जाएगा इस प्रकार से जो रेखाएं होंगी वो सभी रेखाएं एक ही दिशा की और पॉइंट कर रही होंगी और उनके मद्य दूरी भी हर जगे क्या होगी बराबर तो यह जो चित्र हमने बनाया है यह चित्र किसको प्रदर्शित कर रहा है एक समान वेद्यूख्शित्र को प्रदर्शित कर रहा है यानि आपको कभी uniform electric field बनाने हो तो ऐसे बनाओ सारे तीर के निशान एक ही दिशा में होंगे और उनके मध्य दूरी भी क्या होगी समान होगी तो चलिए आगे बढ़ें अगले गुर की ओर हाँ जी यह एक महत्वपूर्ण बिंदू है इसको बहुत ध्यान से हमको डिस्कस करना है तो समझते वे चलिए शुरू से इसको इंपोर्टेंट ठेक है देखो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रोस्टेटिक्स यानि स्थिर वैद्यूतिकी तो मैं एक बार यहाँ पर लिख देता हूं ये चीज कि बात जितनी भी मैं बोलने वाला हूं वो स्थिर वैद्यूतिकी के लिए ही लागू होगी क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा समझने वाली एक बात आ रही है पॉइंट पढ़िए स्थिर वैद्यूत खेत्र रेखाएं स्थिर शब्द पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है पीछे कहीं नहीं लिखा था स्थिर वैद्यूत खेत्र रेखाएं कभी बंद लूप नहीं बनाती है किन्तु वैद्यूत खेत्र रेखाएं बंद लूप बना सकती है आप अंतर समझ गए होंगे अगर स्थिर वैद्यूत खेत्र की बात हो रही है चार्ज एट रेस्ट है स्थिर वैद्यूतिकी इस chapter की बात हो रही है तो कभी भी बंदलूप नहीं बनेगा लेकिन अगर सिर्फ ये लिखके दिया जाए क्या वैद्यूतिक छेतर रेखा है बंदलूप बना सकती है हाँ, अगर आगे स्थिर नहीं लिखा है तो वह बंदलूप बना सकती है कैसे वो देखते हैं अचा फिलाल हम क्या पढ़ रहे हैं? स्थिर वैद्यूतिकी तो स्थिर वैद्यूतिकी के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो देखिए पहला डाइग्राम देखिए या तीन डाइग्राम से हैं पहले डाइग्राम में देखिए ये प्लस क्यू आवेश से एक रेखा प्रारंब होती है माइनस क्यू पे जाके समाप्त होती है और फिर माइनस क्यू से वापस शुरू हो जाती है और प्लस क्यू पे जाके समाप्त होती है यानि इसने एक तरह से एक close loop बनाया है, बंद loop बनाया है जो नहीं बनना चाहिए एक गल्ती और इसमें आपने पकड़ ली होगी कि चलो उपर तो plus q से प्रारंब हुई, minus q पर समाप्थ हो गई लेकिन नीचे रेखा minus q से प्रारंब हुई है और plus q पर जाके समाप्थ हो गई है जो कि गल्त है, यानि ये डायग्राम गल्त है अगर आपको डायग्राम बनाके पूछा जाए इन चारों में कौन सा सही कौन सा गल्त, तो आप बता सकते हैं इसमें दो गल्तिया है, एक तो बंद loop बन रहा है इस तरह से एक दिशा में और दूसरी बात क्या है इसके अंदर, दूसरी बात ये है कि जो माइनस क्यू है उससे कभी भी आवेश प्रारंप नहीं हो सकता है और प्लस क्यू पर जाके समाप्थ भी नहीं हो सकता है, ये डायग्राम गल्त है मानलो ये तीन आप्शन दिये हुए ये चौथा भी कोई एक सही वाला दिया है इसमें क्या प्राब्लम है क्या ये बन सकता है और नहीं बन सकता है तो प्रशन देखना होगा क्या स्थिर वैद्यूत बल रेखाओं के बारे में बात हो रही है या सिर्फ वैद्यूत रेखाओं के इसमें भी आप देख रहे हैं कि बंदलू बन रहा है, मतलब यह चितर भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो इसमें क्या गलती थी, बंदलू बन रहा है, साथ में एक गलती और इसके अंदर, कभी भी विद्यत बल रेखा हैं ऐसे, जटके से नहीं मुड़ती हैं, यह continuous curve होते हैं, मैं इस तरह से sudden breaks नहीं आते, smooth curves होते हैं, आराम से मुड़े, वो संभव है, लेकिन एक जटका देखे, अगर यह मुड़ जाती हैं किसी दिशा में, तो वो असंभव है, ठीके, फिर बात आती हैं कि सर आपने कहा कि वैद्युक छेतर रेखा हैं, बंदलू बना स कैसे होगा, देखे, अगर मोटे तोर पर बताओं, तो वैद्युक छेतर दो प्रकार के होते हैं, एक तो स्थिरावेश के कारण बनता है, और दूसरा प्रेरित वैद्युक छेतर के कारण बनता है, स्थिरावेश वाले केस में कोई बंदलूप नहीं बनेगा, जैसे इन त जित्र में हम तिक लगा देंगे सही है बिलकुल ठीक है तो आपको यह देखना पड़ेगा कि क्या बात हो रही है स्थिर आवेश की बात हो रही है तो बंदलूप नहीं बनेंगे आगे जिस चैप्टर में पढ़ाया जाएगा वहां बताया जाएगा किस तरह से क्लोज लूप बनते हैं फिलाल के लिए अभी हम कह सकते हैं इलेक्ट्रो स्टैटिक में कभी भी जो विद्यूद बल रेखाएं हैं वो बंदलूप नहीं बनाती है तो इसका अब ध्यान से लिख लेना इंपॉर्टेंट है ध्यान दटने वाली बात है मैं आगे बढ़ता हू सेवन्थ पॉइंट कियो सेवन्थ पॉइंट में क्या बात हो रही है स्थिर वैद्यूत अवस्था में यहां भी यह बात जोर देके बोली गई है कि स्थिर वैद्यूत अवस्था में चालक के भीतर वैद्यूत शेत्र शून्य होता है जब चालक के गुण आपको पढ़ा जाएगे चैप्टर के एंड में तो वहां ये बात बताई जाएगी ऐसा होता क्यों है पर अभी आप मेरे कहने से मान लीजिए कि चालक की भीतर वैद्युक्षेत्र शून्य होता है जब चालक के भीतर कोई वैद्युक्षेत्र ही नहीं है तो वैद्युत बलरेखाएं किसे प्रदर्शित करेंगे वैद्यूद बल रेखाओं का काम क्या है वैद्यूद छेत्र को एक डाइग्राम के रूप में दर्शाना एक चित्र के रूप में दर्शाना सचित्र और वरणन करना उनका लेकिन जब छेत्र ही नहीं है तो प्रदर्शित क्या करोगे फिर आप तो ए कि जो मुक्त इलेक्ट्रों ने वो गती करने लगी में गतीमान हो जाएंगे स्थिर वैद्यूत अवस्था वाला जो आंसर है वो गतीमान आवेश पर लागू नहीं हो सकता है ठीक है इसलिए आप ये जो गुण पढ़ रहे हो जहां साफ साफ लिखा है कि ये केवल स्थिर व वैद्यूत शेत्र शुन्य होता है अतह चालक के भीतर वैद्यूत बल रेखाएं दर्शाई नहीं जाती है ठीक है और इसका अगर चितर बनाना चाहें तो इस प्रकार से बना सकते हैं यह एक चालक है अब चालक पर आपने बाहर से एक वैद्यूत शेत्र लगाया इनाओ अब चालोकों का एक गुण है, जब आप आगे पड़ोगे तब बताएंगे, उनमें जैसा क्षेत्र आप लगाते हो, उतने ही परिमार का एक विपरीत दिशा में क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, और आपके वाले क्षेत्र को काट करके, नेट कितना कर देता है, जिरो, जब क्षेत्र आप लगाओगे, उससे कम विपरीत दिशा में अंदर बनेगा, तो पूरी तरह कैंसल नहीं होगा, लेकिन परिमार को थोड़ा सा कम कर देगा, अब ये सब चीजें आगे आएंगी, जब कैपसिटर आप पड़ोगे तो वहां पर ये सब बातें आएंगी, अभी सम्विभव प्रिष्ट नाम से मालूम चल रहा है, एक ऐसा प्रिष्ट जिसके हर बिंदू पर विभव नियत रहे, यानि विभव समान रहे, चूकि चालक का प्रिष्ट एक सम्विभव प्रिष्ट होता है, अतहा वैद्युत बल रेखाएं सदेव चालक के प्रिष्ट के लंबवत होती है, ठीक है, यह प्लस Q एक बिंदू आवेश है, इस बिंदू आवेश से कुछ विध्यूत बल रेखाएं का रेखाएं प्रारम होती है, और यह जो रखा है बीच में यह चालक रखा हुआ है, तो यहाँ आपको क्या सिखाया गया, कि चालक के साथ वेध्यूत कितना कुण बना रही है 90 डिगरी या दूसरी तरफ आप देखेंगे कि नई विद्यूद बल रेखाओं का निर्मान हो रहा है तो वो नई विद्यूद बल रेखाओं का जो निर्मान होगा वह भी कितने डिगरी पर होगा 90 डिगरी पर होगा तो यह आपको ध्यान रखना है चित्र में हमेशा चालक के साथ विद्यूद बल रेखाऊंगा कोण 90 डिगरी होगा बाकी जो गहराई हो में बात जा रही है कि सम विभव पृष्ट होने के कारण ही ऐसा क्यों हुआ वो सब चालक के गुणों में आगे आएगा यह एक चित्र आपको दिया है अब हम देखते हैं बना कैसे है यहां हमको पहुँचना है यह टार्गेट है हमारा यह मैंने आठवें गुण की तरह ही लिया जान बूच के देखो क्या हो रहा है इसमें हमने एक चालक गोला लिया है, जो खोकला गोला है, खोकला मतलब इसकी भीतर का हिस्सा खाली है, केवल एक छोटे से हिस्से में कुछ चालक दर्यमान है, चालक पदार्च से बना हुआ ये कोश है, हमने इस चालक में भीतर केंदर के जगे, केंदर के अलावा किसी और बिंदू पर एक प्लस क्यू आवेश रखा है, चालकों का ये गुण होता है, कि अगर आप यहाँ प्लस क्यू आवेश रख देंगे, तो उतना ही माइनस क्यू आवेश इस अंदर वाले प्रष्ट पर प् इस तरह से, यानि अगर मैं चित्र बनाओं, तो ऐसे बना सकता हूँ, कि इस प्लस क्यू के कारण, माइनस क्यू प्रेरित हुआ अंदर, और प्लस क्यू प्रेरित हुआ, या प्रेरित मत करिए, प्लस क्यू उत्पन्न हुआ बाहर के, ठेक है, अब जो आपने गुण वो रेखाएं, कोश के भीतरी प्रष्ट पर जो रिनावेश है, वहाँ जाके सम्नाप्त हो जाएंगी, और क्यूंकि चालक गोला है, तो भीतरी प्रष्ट के साथ ये रेखाएं, हर स्थान पर आप देखेंगे, 90 डिगरी का कौन बनाएंगी, क्यूंकि चालक का अभी ये हमने पीछे सीखाता, और बाहरी प्रष्ट पर जो धनावेश है, वहाँ से जो नही रेखाओं का निर्मान भी होगा, वो 90 डिगरी के कौन पे ही होगा, ये भी हमें ध्यान रखना है, इस प्रकार से, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं, चितर बना है, प्लस क्यू से माइ प्लस क्यू बाहर आ गया, और ये डाइग्राम जादा अच्छा दिख रहा है, तो आप इसको बना लेना, और ये हमारा सचितर वर्णन हो गया, इस चितर का की कैसे बना था, पूरा हमने बना के देख लिया, इसे आप नोट कर लिए, तो ऐसे भी आपको कोई डाइग्राम देके पूछ सकते हैं कि बताइए, इस तरह की सिच्वेशन में कैसा डाइग्राम बनेगा विद्युद चितर रेखाओं का, ये नाइंथ बिंदू था और हम आगे बढ़ते हैं, यहां भी एक चितर दिया है, और इस चितर में चार विद्युद बल रेखा हैं, देखर ऐनी कि छालक गोला है, छालक गोला है, कुछ नहीं दिया है, ठोस मानेंगे, ये ठोस चालक गोले में क्या हो रहा है, पहली रेखा तो अंदर से होती हुई जा रही है और यहां देख सकते हैं 90 डिगरी का कॉर्ण भी नहीं बना रहा है तो गलत होगे इक के चालक के अंदर विद्यूत बल्ब रेखाएं नहीं बनती हैं पहली बात और 90 डिग्री के कोण पर ही समाप्त होती हैं और प्रारम होती हैं दो चीजें इसमें गलत है क्या क् क्योंकि भीतर विध्यत खेतर शून्य होता है इसलिए विध्यत बल रेखाएं नहीं होंगे पर इसमें भीतर से भी जा रही है तो one number में और three number में आप देख पा रहे हैं कि अंदर से रेखाएं जा रही है जो कि असंबर है दूसरा अगर आप fourth number option देखते हो तो examiner नहीं बताया है कि 90 degree का कौन बन रहा है second number में नहीं बताया है यानि second number में ये कौन 90 degree से थोड़ा तो different होगा तब ही यहाँ पे इसने ये वाला sign बना के नहीं दिया यानि दूसरा वाला भी गलत हो गया क्योंकि 90 degree का angle नहीं बन रहा है तो सबसे सही diagram कौन सा है ये चौथा number का यहाँ चौथे number में आप देखेंगे कि रेखाएं 90 degree पे जाके समाप होई और 90 degree पे ही जाके प्रारंग होई और अंदर से भी नहीं गई चालक के भीतर कोई रेखा भी नहीं दिये तो सबसे सही इन चारों में कौन सा option लग रहा है चौथा option लग रहा है तो इस प्रकार से आपको कोई प्रश्ण दे करके भी पूछा जा सकता है कि किस रेखा में सही निरूपन हुआ है किस में गलत है कुछ भी आपसे पूछ सकते हैं तो प्रश्ण को ध्यान से पढ़िएगा सही पूछा है या गलत पूछा है तो आई थिंग ये सारे गुण हम डिसकस कर चुके हैं जो जो मुख्य बातें थी वो सारी हमने इसमें देख ली हैं तो आगे बढ़ सकते हैं विद्यूत फ्लक्स की ओर विद्यूत फ्लक्स क्या होता है देखिए अभी आपने पढ़ा विद्यूत बल रेखाओं के बारे में तो यहाँ एक चित्र दिखा रखा है जिसमें कुछ एरिया है कुछ खेतरफल है मान लेते हैं एरिया कितना है इस ए एरिया के प्रश्ट में से कुछ विद्यूत बल रेखाओं गुजर रही है जैसा चित्र में दिख रहा है तो जिस प्रश्ट में से जितनी जादा रेखाओं गुजरेंगी और प्रश्ट के लंबवद गुजरेंगी उसका फ्लक्स उतना ही जादा माना जाएगा यानि flux का जो सिंबल है phi e वो समान उपाती है किसी शेत्रफल से संबद वैद्यूत बलरेखाओं की संख्या के जितनी जादा संख्या में रेखाएं क्रॉस करेंगी उस प्रष्ट को उतना जादा उस प्रष्ट का flux कहलाएगा अगर हम mathematical definition की बात करें परिभाशा की बात करें तो विद्यूत फ्लक्स की परिभाशा है e dot a जिसमें a क्या है area vector है तो एक बार इसको लिखो फर मैं समझाता हूँ कि कैसे क्या हो रहा है ये समझ ले न कि विद्यूत बल सदिश और area सदिश शेत्रफल सदिश उनका हमको dot गुणा करना है कैसे करना है मैं अगले पेश को बताता हूँ ये देखिए ये चित्र है इसमें ए तो आपका शेत्रफल सदिश है यानि कि इंगलिश में लिखेंगे area vector और चित्र में आप देख पा रहे हैं अगर ऐसे रखा है इस प्रकार से तो area vector इसके लंबवत जाएगा ये प्रिश्ट है माले ये मेरा हाथ ऐसा प्रिश्ट है तो इसके लंबवत जो है area vector की दिशा होगी है ना तो यहाँ पे area vector प्रिश्ट के लंबवत आपको दिखाई दिया विद्यूत शेत्र की दिशा दी हुई है ये विद्यूत शेत्र में और area सदिश में जो कोण है वो theta दिया हुआ है तो उस स्थिती में जो पीछे परिभाशा लिखी थी phi e बराबर e dot a उसे लिखा जा सकता है e a cos theta यहाँ पर जो theta कोण है वो e सदिश थता a सदिश के मध्य कोण है कई बार गलती से हम शेत्रफल के साथ कोण लेते हैं नहीं शेत्रफल सदिश पहले निकालिए जो की शेत्रफल के लंबवत होगा और उसका कोण फिर e के साथ देखना है वरना अंसर गलत आ जाएगा area vector की जो दिशा ली जाती है सदेव दिए गए प्रष्ट के लंबवत ली जाती है और प्रष्टिय सदिश का जो परिमान है वो area से निकाल सकते हैं जैसे की rectangle है तो l into b से निकाल सकते हो वर्ग है तो a square से circle है तो pi r square से वो परिमान हो जाएगा तो ये सारी बात है जो mainly conceptual है जो ध्यान रखने है कि area vector area के perpendicular theta बीच का कोण है और ये formula है अगर एक समान विद्युक्षेत्र है तो इसका उप्योग करेंगे और यदि असमान विद्युक्षेत्र है तो क्या करेंगे फिर आप electric field का एक छोटे element area के लिए value निकाल के फिर उसका समाकलन करेंगे ठीक है असमान विद्युक्षेत्र में ऐसा हो जाएगा कि आपको पहले तो एक छोटा सा area element लेना होगा छोटा सा area element लेके आप छोटा flux निकालना फिर उसका समाकलन कर देना तो पूरे प्रश्ट का flux भी आपके पास में आ जाएगा कोई दिक्कत की बात नहीं है अब इससे आराम से आपने note करिए फिर आगे बढ़िए यहां दो बाते हैं कि सबसे पहली बात तो यह है कि जो आपका flux है वो अदिश राशी है कैसी राशी है? कि विद्युक्षेत्र का और शेत्रफल सदिश का आप क्या कर रहे हो? डॉट गुणा कर रहे हो अदिश गुणन कर रहे हो तो हमेशा जब डॉट गुणा करते हैं तो आंसर एक अदिश राशी आते है तो इसको ठीक कर लीजिएगा यहां पहले सदिश लिख रहा था flux एक अदिश राशी है scalar quantity है ठीक है vector नहीं है अदिशा नहीं होती इसकी दूसरा इसका जो SI मात्रक है वो Newton meter square पर प्रति कुलाम या volt meter ये दो इसके SI मात्रक है अराम से आ जाएंगे देखो विद्यु छेतरका आपने Newton प्रति कुलाम ले लिया छेतरफल का meter square तो Newton meter square प्रति कुलाम आ गया या फिर आपने एक और मात्रक आप जानते हैं volt प्रति meter भी electric field का मात्रक होता है उसमें आपने छेतरफल का meter square गुना कर दिया तो क्या बच गया आपके पास में volt meter बच गया तो इस तरह से जो है आप calculate कर सकते हो जो unit है इसके ये लिख लीजी फिर आगे बढ़ते हैं ये दो मतलब basic basic बाते हो गई एक तो अधिश राशी और एक इसका SI बात रख फिर और क्यास की बारे में हमको पता होना चाहिए देखिए ये एक example आप देख पा है इस example में जैसे मेरा हाथ है इस तरह से क्षेतरफल यहां रखा हुआ है इस क्षेतरफल की लंबवत इस ओर क्षेतरफल सदिश बना के दे रखा है इनोने पहले से आपको ये देखो आप बाहर की ओर दे रखा है प्रष्ट से लंबवत खेतरफल सदिश और विद्युक्षेतर की दिशा भी उसी दिशा में दे रखी है जिसमें खेतरफल सदिश है यानि अगर मैं इसको दुबारा बनाओ तो खेतरफल सदिश भी दाई ओर है और विद्युक्षेतर सदिश भी दाई हो रहे है यानि इन दोनों सदिशों के बीच कोण कितना हो गया? 0 डिग्री अब फ्लक्स की परिभाशा आप सब जान गए हैं अब तक फ्लक्स होता है E A कॉस्ट थीटा थीटा का मान यहां कितना आ रहा है? जीरो डिग्री कॉस जीरो कितना होता है? 1 यानि आपका फ्लक्स आ गया प्लस का E A यह जो प्लस का E A फ्लक्स आया है यह मैक्सिमम यानि फ्लक्स का अधिक्तम मान है जो संभव था इसके लिए किसी और कोण पर निकाल के देखो कि इससे कम ही आएगा ठीक है? और इससे निर्गत फ्लक्स बोलते है जब भी एरिया सदिश में और विद्युक्षेतर में जीरो डिग्री का एंगल होगा उससे निर्गत फ्लक्स कहा जाएगा बाहर निकलता हो फ्लक्स कहा जाएगा और निर्गत flux हमेशा कैसा होता है positive इसको बोलते हैं इंग्लिश में outgoing flux outgoing flux is always positive ठीक है अब इसी का ultra angle लेके देखता हूँ 180 degree का angle लेके देखता हूँ अगर मैं 180 degree पर same diagram बनाओ तो वो ऐसा नजर आएगा खेत्र फल सदिश बाहर की और शेत्र फल सदिश बाहर की और विद्युक शेत्र भीतर की और यानि शेत्र वापस बनाएं अगर तो विद्युक शेत्र एरिया वेक्टर तो बाहर है विद्युक शेत्र उसकी विपरीद दिशा में है कूर कितना हो गया 180 degree flux की परिभाशा से निकाल के देखिए E A cos 180 degree कितना आजाएगा माइनस का E A और जो माइनस का E A है यह minimum यानि नियूनतम मान है flux का और नियूनतम मान किते डिगरी पर आ रहा है 180 degree पर आ रहा है ऐसे flux को हम बोलते हैं आगत flux यानि भीतर आता हुआ flux incoming flux और इसे भी आप लिख सकते हो कि incoming flux is always negative अंदर आता हुआ flux हमेशा negative होगा ठीक है तो यह भी आपके समझ में आ गया होगा और एक important कोन होता है 90 degree का कोन 90 degree के कोन पर देखते हैं क्या होता है यह देखिए यह प्रष्ट है इसमें विद्युक छेतर दाई ओर जा रहा है छेतर फल सदिश उपर की ओर है यानि इनके बीच का कोन कित्ता है 90 degree 90 degree के कोन पर आप flux ग्याद करके देखिए E A cos 90 degree cos 90 होता है 0 यानि आपका निर्गत flux या आगत flux कुछ नहीं आया है या पर flux कित्ता आ गया 0 आ गया 0 flux के हिसाब से आपकी ये value कोई flux इसमें संबद देता नहीं है ऐसा कह सकते हैं या एक और example यहां पर दिया है यह देखिए एक आयताकार क्षेतर फल है A जो white board के ही plane में रखा है हमारे और ये विद्युद बल रेखाएं गुजर रही है आप देख सकते हैं जो विद्युक छेतर है विद्युक छेतर है एकस वाई तल में है एकस वाई प्लेन में है लेकिन जो area सदिश आएगा वो z अक्ष की ओर आएगा बाहर की तरफ तो z अक्ष में है area सदिश x y plane में है विद्युक छेतर यानि हम ये कह सकते हैं कि यहां भी जो theta है वो 90 degree के कौन पर आ रहा है angle 90 degree है और 90 degree पर जैसा उपर हमने देखा था flux कितना हो जाएगा 0 तो यह main main बात हैं हमने flux के बारे में करी हैं अब यह और इसके बारे में हम सीखेंगे आगे के parts में जो 9th बिंदू है flux के बारे में वो क्या है देखो flux यदि किसी याद्रिक्षिक आकरिती की वस्तू से flux निकालना हो यानि किसी random shape के object में से flux निकालना हो तो आप क्या करेंगे flux को projectional area या projected area से क्या कर देंगे multiply projected शेत्रफल से आप इसे गुना कर देंगे projected word क्यों use कर रहे हैं देखो माल लो कोई गोला आपने ले लिया कोई गोला लिया जिसकी त्रिज्या कितनी है आर अब आर्थ रिज्या के इस गोले के ऊपर मैं एक समांतर प्रकाश डालता हूँ torch से या किसी और माध्यम से मैं इसके ऊपर प्रकाश भेजता हूँ जो एक ही दिशा में जा रहा है तो पीछे इस्थित किसी दीवार पर जो आपको इसकी आकरिती दिखेगी परचाई दिखेगी वो कैसी दिखेगी वह आपको एक वृत्ताकार आकरिती नजर आएगी यानि कि कोले के लिए सफेर के लिए आपको पीछे circular डिस्क दिखेगा ठीक है चक्ति की आकरिती की पीछे आपको एक shadow दिखेगी परचाई नजर आएगी ऐसाम कह सकते हैं उसी प्रकार से अगर इस गोले के उपर में प्रकाश के स्थान पर एक नियत विद्युक्षेत्र यानि एक समान विद्युक्षेत्र में आसे अपलाई करता हो तो ये विद्युक्षेत्र जब इसमें से पास होगा तो हमें projected area लेना है यानि अनुप्रस्त काट का अधिक्तम मान इस गोले में कई छोटे बड़े अनुप्रस्त काट होंगे लेकिन हमें कौन सा छेत्र फल लेना है जो अधिक्तम हो यानि आर त्रिज्या का एक सरकल वरिप्थ वो इसकी क्या होगी projected area की value यानि पीछे वोई वाली बात है shadow कैसे shape की बनेगी अगर light डालेंगे तो circle बनेगा तो circle ही इसका क्या हो जाएगा projected area अब यहाँ पर आप तीन चीज़ें ग्याद कर सकते हो एक तो आप ग्याद कर सकते हो आगत flux यानि incoming flux पहले आपको सिखा दिया था मैंने कि incoming flux सदेव रिनात्मक यानि की negative होता है तो यहाँ वोई वाली बात है incoming flux है इसलिए minus sign आएगा क्योंकि खेत्रफल जा रहा है दाइए और जो शेक्तरफल सदेश होगा वो बाइए और होगा तो 180 डिग्री पर कॉस का मांग किता आजाएगा minus 1 तो सिधा लिख सकते हैं e into pi r square ये हमारे पास में आगत यानि incoming flux आ गया है ऐसे ही अगर outgoing flux की बात करें तो मैंने सिखाया था कि बाहर जाता हुआ flux हमेशा तनात्मक यानि positive होता है तो यहां से जब electric field lines बाहर निकलेंगी तो area vector किस तरफ आएगा दाइए हो राएगा शेत्रफल सदेश दाइए हो राएगा तो phi outgoing मैंने सिखाया है positive होता है e into pi r square और अगर आप net flux निकालते हैं तुल्य फ्लक्स निकालते हैं तो आप देखेंगे दोनों बराबर हैं कटके कितना हो जाएगा जीरा यह ध्यान रखिए किसी भी बंद प्रष्ट में जब भी नियत या एक समान विद्युक्षेतर भेजा जाता है तो हमेशा net flux 0 होता है आपको solve करके भी बता दिया वैसे आप ज्यान भी रख सकते हो तो यह इस point का meaning है कि ऐसा कोई object हो जिसमें कई सारे छोटे बड़े area आ रहे हो तो आपको सबसे बड़ा area लेना है जो अंदर उसका अनुपरस्त काट होगा projected area बोलते हैं इसको ठीक है तो यह बिन्दू आप लिख ले मैं एक दूए examples के माध्यम से इसको और अच्छे से समझा देता हूँ आपने लिख लिया है तो मैं आगे बढ़ता हूँ यह देखिए यहाँ पे दस्मा बिन्दू बना करके एक प्रश्न दिया गया है जिसमें उपर की ओर से आप देख सकते हैं कि एक विद्युक छेत्र आ रहा है एक समान विद्युक छेत्र मान लिजे प्रश्न में दिया गया है यह इसका मान है अब यहाँ आप जब देखेंगे थोड़ी देर के लिए विद्युक छेत्र को प्रकाश मान दीजिए कि समानतर प्रकाश की कुछ किरने आ रही हैं तो नीचे अगर उसकी शैड़ो देखें परचाई देखें तो वो कैसी बनेगी बिलकुल वुसी जैसी गोले के अंदर बनी थी सबसे बड़े शेतरफल का जो वृत्त होगा उस आकार की पीछे आपको पर प्रकाश की बात हो रही है सारे ओप्शन प्लस में दिये गए हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू एरिया मैंने आपको सिखाई गया दिया था प्रोजेक्टेड एरिया तो ई इंटू पाई आर स्क्वेर जो पिछले प्रशन का आंसर था हमारा निर्गत फ्लक्स का या जो मैंने एक्जामपल आपको दिया था वो ही इसका भी आंसर हो जाएगा यहां से आप वेरिफाई कर सकते हैं ठीक है तो यह एक एक एक्जामपल हो गया चलिए ऐसा एक और एक्जामपल लेकर समझते हैं इसको इसे लिख लीजिए मैं अगला प्रशन आपको दिखाटा ह यहां पे बोला गया है कि एक शंकू है जिसकी तरिज्ञा आर है आधार की और इसकी जो ऊंचाई दे रखी है ठीक है यह आर तरिज्ञा हो गई और यह एक्जिए उचाई हो गई अगर हम पूरे व्यास की बात करें तो इस शंकू का जो व्यास है आधार का इसके वो 2R लं लेकिन इस बार दाई और भेजा है तो एक समान विद्युद्चेत्र दाई और आप इस चित्र में देख पा रहे हैं इसका परिमान है तो यहां भी देखो मानलो प्रकाश की समानतर किर्णे आए तो पीछे परचाई किसाकार की बनेगी किसाकृति की बनेगी एक हुई है ना तो एक आपको त्रिबुज नजर आएगा जिस क्रिबुज के बेस की लेंग्थ होगी टु ऩ bour की जो लंबाई होगी वो 2R होगी और इस त्रिबुज की उचाई कितनी होगी H ये इसका प्रोजेक्टिड एरिया बन जाएगा ठीक है ये अगर आप देखेंगे तो प्रोजेक्टिड एरिया जो आ रहा है जो एरिया यहां पर निकालना है ये वो त्रिबुज का एरिया Half base into height Half आधार into उचाई आधार की लंबाई कितनी है त्रिबुज के लिए 2R जो आपके शंकु का व्यास था नीचे जो बेस है उसका आधार का वो व्यास त्रिबुच के लिए क्या हो गई? वो त्रिबुच के भी बेस की लेंग्ट हो गई है ऐसे और जो उचाई है वो तो साफ साफ दीई गई थी H, दो से दो कटने के बाद में जो प्रोजेक्टेड एरिया आपके पास में बचेगा वो बचेगा और रही फ्लक्स निकालने की बात तो फ्लक्स हम जानते ही हैं E into area यानि E into R into H, अब यह देख लिए जे निर्गत फ्लक्स ही ये भी था तो प्लस का E R H, तो यह दो रफ डाइग्राम के माध्यम से मैंने आपको समझा दिया आंसर भी हमको मिल गया, इसका जी, तो इस तरह से projected area लेते हैं उम्मीद हैं आप समझ गए होंगे क्या इसका मतलब है, यानि कि आप इस तरह से imagine करो कि light जा रही है और पीछे बन रही है shadow परच्छाई तो वो किस आकरिती की होगी किस आकार की होगी वैसा area यहां पर हमको लेना होता है खेर, फिलाल आगे बढ़ते हैं यह देखिए, अगला बिंदू अगला गोंड जो है, या फ्लक्स की कुछ महतुपूर्ण बातों की जो हो रही थी बात उसके बारे में किसी बंद वस्तू जिसमें कोई आवेश परिबध ना हो यानि एक ऐसी बंद वस्तू जिसके बीतर कोई आवेश उपस्थित ना हो उसकी बात हो रही है और बात क्या हो रही है देखते हैं उसको एक समान अथवा असमान वैद्युक्षेतर में रखे जाने पर वस्तू से नेट फ्लक्स सदेव शून्य होगा पर ये ध्यान रखना अंदर उसमें कोई आवेश नहीं होना चाहिए अच्छा एक समान वाली बात तो मैंने आपको पहले ही समझा दिय थी कि अगर एक समान विद्युक्षेतर किसी बंद वस्तू में से गुजरता है तो उसका फ्लक्स हमेशा जीरो आता है वही चित्र है जो मैंने पीछे आपको बना के समझाया था गोला था आगत फ्लक्स निर्गत फ्लक्स दोनों बराबर लेकिन विपरीत कटके कितना आ गया था जीरो अब जो नीचे आपको एक्जाम्पल दिख रहा है ये असमान विद्युक्षेतर का है क्योंकि यहां जो विद्युक्षेतर बल रेखाएं दिखाई गई है वो किसके कारण है एक बिंदु आवेश के कारण बिंदु आवेश का विद्युक्षेतर आप सब जानते हैं के क्यू बटा आर स्क्वेर होता है यानि आर का मान बढ़ता जाएगा विद्धु छेत्र का मान कम होता जाएगा यानि आप जितना दूर जाएंगे छेत्र का मान कम होता जाएगा यानि एक तरह से हम कह सकते हैं यह समान आवेश है क्योंकि परिमान बदल रहा है और दिशा भी अलग-अलग है एक समान में दिशा भी समान रहती है तो ये वाली बात है कि असमान के अंदर भी, पर ये ध्यान रखना कि अंदर कोई आवेश नहीं होना चाहिए, अगर इस गोले के अंदर कोई खुद का भी आवेश हो गया, तो वो अपनी नई बल रेखाएं बनाएगा, वो बल रेखाएं या तो गोले में ऐसे सिर्फ बाहर निकलेंगी या सिर्फ भीतर आएंगी, नेट फ्लक्स जीरो नहीं हो पाएगा उस इस्थिति में, इसलिए यहां ब्रेकेट में साफ साफ लिखा है कि उसमें बंद वस्तू में कोई आवेश परिबद नहीं होना चाहिए, खुद का, ठीके, तब तो चाहे समान हो या असमा इसे, तो गौस की प्रमिय हमने पड़ी तो नहीं है, पर आप सब थोड़ा बहुत आईडिया रखते होंगे, फाई बराबर क्यू बटा एपसालें नोट इसमें क्यू कौन सा आवेश होता है, बंद वस्तू के भीतर का आवेश, अगर भीतर का आवेश ही नहीं हुआ, तो यह 0 हो गया, यानि फ्लक्स भी कित्ता हो गया, 0, यानि आप इस तरह से इसको लिख सकते हो, कि एंक्लोजड आवेश, यानि भीतर का आवेश, बंद वस्तू के भीतर का आवेश अगर शून्य है, तो फ्लक्स भी शून्य होगा, तो उसी बात को गणिती रूप में लिख यह mathematical रूप में इसको लिख दिया है, इसो लिख लें, फिर आगे बढ़ते हैं, अब यह एक प्रश्न है, जो NCRT के जैसा है, NCRT में ऐसा एक उदाहरन है, जिसकी यहां पर बात हो रही है, यह पूरा प्रश्न है, पहले प्रश्न को समझते हैं, फिर इसको solve करेंगे, एक गन है, जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई A है, यह गन खुद, मूल बिंदू से A दूरी पर स्थित है, X अक्ष पर, X अक्ष पर A दूरी तूर है, मूल बिंदू से और खुद की लंबाईयां भी A है, जो विद्युक्षेत्रों की मान दिये गए हैं, उनमें लिखा है कि X अक्ष की अनुदिश तो विद्युक्षेत्र है, 5 रूट X, Y और Z अक्ष में कोई भी विद्युक्षेत्र नहीं है, ठीक है, यह यहां पर हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख दिया है, फिर इसके बाद पूछा क्या है, घन से गुजरने वाला फ्लक्स कितना होगा, एक तो हमको यह बताना है, और दूसरा घन द्वारा परिबद आवेश कितना है, तो उसके लिए मैं गौस की प्रम्या यूज़ करनी होगी, 5 बराबर Q बटा एपसालिन नॉट है न, तो वो हम यूज़ करेंगे, 5 बराबर Q बटा एपसालिन नॉट, तो पहले तो फ्लक्स विद्युचेत्र केवल X अक्ष में दिया गया है, प्रश्ण को आपने अगर ध्यान से पढ़ा होगा, तो आपने देख लिया होगा कि X अक्ष में विद्युचेत्र था 5 रूट X, बाकी Y में और Z में फ्लक्स का मान 0 दिया गया था, कोई फ्लक्स का मान वहाँ पर नहीं फिर क्या करेंगे, डाइग्राम बनाईए, कि देखिए X अक्ष की अनुदिश तो एक शेक्तर है, कितना है 5 रूट X, Y और Z में यानि इस तरफ कोई फ्लक्स नहीं है, ना तो Y की और ना बाहर Z की तरफ कोई फ्लक्स है, अब हम एक एक करके, अगर ध्यान से देखें, तो लाल रंग का जो विद्यूक्षेतर का मैंने डाइग्राम बनाया है, यह रेखाएं कौन से वाले इसके फेस में से एंटर होंगी, इस घंकी अगर बात करें तो इसमें 6 प्रष्ट हैं, तो किस प्रष्ट से रेखाएं, अंदर भीतर इसके दाखिल होंगी, अंदर आगत फ्लक्स हमेशा कैसा होता है, प्लस, निर्गत फ्लक्स कैसा होता है, माइनस, तुम एक बर रफ में करके दिखाता हूं, फिर आप फेर में देख ले न, आगत फ्लक्स निकालते हैं, यानि इंकमिंग फ्लक्स, आगत फ्लक्स वाला प्रिष्ट मूल बिंदू से कितनी दूरी परस्थित है, ए दूरी परस्थित है यानि यहां आगत फ्लक्स के लिए आप X का मान कितना put करोगे A तो E into A करते हैं न हम लोग तो E का मान आ गया है 5 root A और A का value भी जो है वो कित्ता दिया है 1 meter यहां पर प्रश्ण में दिया था पीछे यह देख सकते हो E का मान कितना दिया हुआ है 1 meter तो 5 root X, X का मान पहले प्रिष्ण के लिए A है, A की value भी सवाल में बन दी हुई थी, तो यह 5 root बन तो हो गया, विद्रक्षेत्र X दिशा में फिर, जो area vector आप लेंगे, क्षेत्र फल सदिश, वो कैसा लिया जाता है, लंबवात बाहर की ओर, लंबवात घंसे बाहर की ओर, यह क्षेत्र ऐसा है यह ABCD वाला जो इसका वर्ग है और उसका लंबवात बाहर की ओर cube के बाहर आप लेंगे, तो वो negative X में आएगा, यानि कुल मिला के A square with minus minus I, कैप आप लिख सकते हो, तो मैंने A square लिखा I, इसमें भी लगा दो, I, इसमें भी लगा दो विद्धिव शेत्र भी I दिशा में है और खेत्र फल सदिश, minus I दिशा में है, तो आपका जो आगत flux है, वो कितना आ गया, minus 5 A square, और A square तो 1 होई जाएगा, क्योंकि A का मान 1 है, तो कुल मिला के, minus 5 आपका आगत flux हो गया, फिर मैं यह सब लिखने के लिए है, tension मतलो समझ लिए पहले आप, outgoing flux आप निकालेंगे, तो देखिए जिस वर्ग में से flux बाहर निकल रहा है वह मूल बिंदू से कितनी दूर स्थित है 2 A दूरी पर स्थित है यह खुद A और A और कुल दूरी कितनी हो गई, 2 A तो हम फिर X के स्थान पे 2 A पुट कर देंगे, यानि 2 पुट कर देंगे तो 5 root 2 I cap गुणा A square भी I cap, तो कुल मिला के यह आपका आगया, 5 root 2 निर्गत flux है, इसलिए प्लस आगया आगत flux था, वो माइनस आगया था अब इसी का अगर fair देखने है तो भी आप देख सकते हो अराम से जो value हमारी आई है उनसे आप match कर सकते हो same answer इधर दिया हुआ है ठीके? यह आग समझ सकते हैं तो अगर मैं incoming flux से शुरू करूँ तो incoming flux में हमारा भी minus 5 answer आया था, यहां भी minus 5 लिखा हुआ है ठीके? और outgoing flux, यानि निर्गत flux की अगर आप बात कर रहे हैं तो इस तरह से आप देख सकते हो, निर्गत flux में भी जैसे incoming flux था वैसे यहां पर outgoing flux है ठीक है? एक बार दूरी x के स्थान पर a put करी यानि 1 और एक बार 2 है यानि कि 2, incoming flux है चाहो तब खुद से पहले ही minus लगा दो और outgoing में plus लगा दो या 0 180 degree angle लेके cos का मान निकलोगे अपने अब वह आ जाएगा और आगत निर्गत flux दोनों को जोड़ दिया तो जो कुल flux हमारे पास में आया net flux हमारे पहले भाग का जो answer है वो यह आ गया है दूसरे भाग के लिए मैंने आपको पहले ही सिखा दिया था क्या करना होता है दूसरे भाग में हमको जो phi है वो phi को मैं q by epsilon not के बराबर करूँगा फिर q ग्याद करने के लिए phi गुणा epsilon not यानि इसी flux में आप epsilon not और गुणा कर दोगे तो वो आवेश कमान आ जाएगा जो इसके भी तरस्तित होगा इस प्रकार से आप देख सकते हैं जैसा मैंने आपको बताया था ये इसके second part का answer आगे है ठीक है पर ये NCRT का example था और इसमें दो सवाल पूछे गए थे उसी प्रकार का ही सवाल है हो सकता value थोड़ी change हो बागी question वही है उसी type का है बागी second exercise में आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रश्म ऐसे नहीं है लेकिन आसान सवाल था तो हम कर सकते हैं अगर आभी जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है फिर आगे बढ़ेंगे और अब बात होगी एक दूसरे प्रकार के प्रश्म के बारे में यहाँ एक प्रश्म देखिए आप ध्यान से यदि विद्युक्षेत्र सदिश यह हो तो 2 मीटर स्क्वेर का एक वर्ग जो एकस वाई तल में स्थित है उसका विद्युद्फलक्स कितना होगा फाई ए का मतलब यहाँ पर विद्युद्फलक्स है तो हम देखते हैं क्या क्या डेटा हमें दिया है उसके इसाब से हम आगे बढ़ेंगे सबसे पहले हमें विद्युक्षेत्र का सदिश दिया है 2i cap, 3j cap, 4k cap उसके बाद हमें चाहिए होता है area vector हमें area का परिमान तो दिया है 2 मीटर स्क्वेर और साथ में यह लिखके दिया है कि वह xy तल में स्थित है सदिश हमें खुद बनाना होगा तो इसके लिए फिर हम एक चित्र बनाते हैं चित्र में x अक्ष, y अक्ष और बाहर की और screen की तरफ z अक्ष जिसको मैंने ऐसा बना दिया जो वर्ग है जिसका क्षित्र फल 2 मीटर स्क्वेर है वो xy तल में स्थित है जैसे की नीले रंग का वर्ग मैंने बना दिया x और y अक्ष को छू रहा है x y तल में स्थित है तो इसके लंबवद जो क्षित्र आएगा लंबवद जो सदिश आएगा वो इसके दिशा बताएगा तो x और y के लंबवद क्या आता है z अक्ष यानि जो आपका एरिया सदिश होगा शेत्रफल सदिश होगा वो कितना हो जाएगा 2k cap जिस तल में आपका शेत्रफल स्थित है हमेशा एरिया वेक्टर उसके लंबवद आता है इसलिए अब हमारे पास में एरिया वेक्टर भी आ चुका है 2k cap flux ग्याद करने के लिए हमें इन दोनों का dot गुणा करना है e dot a तो i dot k 0 j dot k 0 k dot k 1 होगा तो 4 दुनी 8 newton meter square प्रती कुलाम ये हमारा answer हो जाता है ठीक है ये इसका हलो गया चित्र के माध्यम से मैंने आपको पूरा है समझा दिया है अभी इस प्रशन में तो x y तल था अगर x y के स्थान पर कोई दूसरे तल भी होंगे तो घबराने की आवशक्ता नहीं है बड़े आराम से आप ग्याद कर सकते हो कैसे करो के देखो x y तल था तो क्षेत्र फल सदिश की दिशा क्या आई area vector किस दिशा में आया k cap में आया देखो करके बताए ना मैंने आपको x y लंबवत k cap अगर x y के स्थान पर y z तल भी दे दिया तो y z के लंबवत कौन से दिशा आएगी x अक्षवाली दिशा आएगी यानि area vector फिर हो जाएगा i cap के अनो दिश और ऐसे ही अगर आपको x z तल दे दिया जाता है प्रशन के अंदर तो फिर x z के लंबवत area vector की जो दिशा आएगी वो किस ओर आएगी j cap के अनो दिशा आजाएगी या और अच्छे से मैं अगर इसको दिखाऊं आपको तो हम ये कांग सदिश ले सकते हैं क्योंकि हमें केवल दिशा ही तो अप्रदर्चित करनी है तो ये ध्यान रखिए कि जो तल दिया है उसके लंबवत हमेशा दिशा आती है शेत्रसल सदिश की ठीक है